हमारे यहाँ सबसे खतरनाक सांप किंग कोबरा, वाइपर और करेत। अगर कोबरे ने काट लिया नस पे और बंद नहीं बजा तो आधा घंटे में आदमी को मृत्यु हो सकती है। जैसे करेत है, अगर उसका बंद लग गया तो 12 घंटे 72 घंटे तक भी बंद के नीचे जहर बैठा रहता है और 72 घंटे के बाद भी बंद खुलने पर मार देता है। जैसे वाइपर है, वाइपर का जैसे 1 घंटे 2 घंटे के बाद यूरिया बनना शुरू होता है, गुर्दे सुकड़ जाते हैं।
हेलो फ्रेंड, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gyanvi Singh Sagar में। मैं आपके सामने फिर एक ब्लॉग के साथ उपस्थित हूँ, लेकिन जो आज का ब्लॉग है, जैसे देख लिया है वीडियो का, सांप के काटने का 100% देसी। जी हाँ, ये बिल्कुल बात ऐसे सत्य है जैसे कि दिन और रात, क्योंकि दोस्तों अभी तक मैं भी विश्वास नहीं करता था, जैसे ही मुझे पता चला कि यहाँ पर एक सांप के काटने का इलाज होता है। दोस्तों आज तारीख 25/9/2022 यानी कि आज संडे है, और आज ही के दिन अभी जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस समय मुझे पता चल गया है। मैं घर में किसी कुछ काम कर रहा था, मुझे पता चला मेरे चाचा जी को चीती सांप ने काट लिया है, जिसे हम इंग्लिश में वाइपर बोलते हैं, उसने काट लिया है। तो दोस्तों सारे घर के परेशान हो गए, मैं भी परेशान हो गया। लेकिन जैसे ही हमें पता चला कि एक जगह है जहाँ मैंने सोचा दोस्तों क्यों ना हम अपने दोस्तों को ये बता दिया जाए, अपने फ्रेंड को ये बता दिया जाए कि किसी का इलाज हो सके देसी टेक्निक के द्वारा, ताकि किसी की जान बच सके। क्योंकि सांप के काटने का इलाज 100% कहीं सक्सेसफुल नहीं होता, लेकिन आप टाइम से चले जाएं, देसी इलाज करा लें, जहां हम बता रहे वहां चले जाएं, 100% इलाज हो सकता है। आइए आपको मिलाता हूं मैं कहां हम ले गए और कैसे हुआ, अभी फिर चाचा जी का इलाज हुआ और कैसे वो कितने अभी स्वस्थ हुए, सब कुछ मैं आपको दिखाता हूँ। वीडियो पहले ही मैंने रिकॉर्ड कर चुका हूँ, रिलीज बात को कर रहा हूँ क्योंकि एक दिन बाद को वीडियो आप देख रहे हो। लेकिन दोस्तों सबसे पहले आपको मैं बता दूँ, अच्छा काम करने के लिए कभी नहीं चूकना चाहिए। सबसे पहले आप वीडियो को लाइक करो और वीडियो को शेयर करो। अगर किसी के साथ ऐसी इंजरी हो जाती है, यानी किसी के साथ कोई ये दुर्घटना हो जाती है, तो तुरंत उनका इलाज होना चाहिए। इसलिए हमारे बताए हुए पते पे अगर आपको लगता है विश्वास है तो चले जाएं, क्योंकि फ्री में ही नामात्र पैसों में ही इलाज करते हैं। आइए आपको मिलाते हैं हम हकीम जी से, चलते रास्ते में होते हुए उनके पास। 25 तारीख 9वां महीना 2022 में मैंने बताया सांप ने काट लिया है मेरे अंकल जी, चाचा जी को। तो मैं रहने वाला काशीपुर क्षेत्र का एक ढकिया नंबर 1 कुंडेश्वरी जगह है, वहाँ से हम जा रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं जहाँ हम जा रहे हैं वह किशनपुर टाक करके एक जगह है, किशनपुर के लिए जो जाने के लिए काशीपुर से अगर आप जाते हो तो काशीपुर से आपको पहले महुआ खेड़ा गंज जाना पड़ेगा। महुआ खेड़ा गंज से आगे एक बीरपुर है, बीरपुर से आगे चतरपुर है, चतरपुर से आगे कुकरझूड़ी है, कुकरझूड़ी से आगे आपका उदमा वाला है, उदमा वाले के आगे ही किशनपुर है। लेकिन दोस्तों हमें कुंडेश्वरी से जाना है तो हम कुंडेश्वरी से जा रहे हैं सीधे अपने हम कटैया पहुँचे, कटैया रोड पे, कटैया से बीरपुर पहुँचे, बीरपुर से फिर हम चतरपुर पहुँचे, चतरपुर से आगे ये देखो कुकरझूड़ी गांव आ गया है। कुकरझूड़ी गांव से हम निकले, फिर ये हम पहुंच गए उदमा वाले। उदमा वाले का ये स्कूल है, हम आपको दिखा रहे हैं उदमा वाले का देखो स्कूल है। फिर यहाँ से स्कूल से निकलने के बाद हम सीधे पहुँच गए किशनपुर टाह में। ये जो गांव है ये किशनपुर टाह है दोस्तों। हम अपने मंजिल पर पहुंच गए हैं। यहाँ कुछ लोग बाग बैठे हैं, अब हम इनसे हम पूछेंगे।
अरे भैया जी, सांप के काटने का इलाज कहाँ होगा? ये यहाँ के अंदर किशनपुर है ना ये?
जैसे इन भाइयों ने हमें बताया आगे से रास्ता है, हम किशनपुर में चल रहे हैं। ये जो चौराहा है यहाँ से अंदर की साइड में जाएंगे तो सीधे वैद्य जी के यहाँ हम पहुँच जाएंगे। लेकिन दोस्तों वीडियो थोड़ी लंबी है, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखें, पूरा एड्रेस देखें, ताकि जो बहन भाई परेशान हैं, अपने टाइम से नहीं पहुंच पाते इलाज के लिए, उनका मरीज की डेथ हो जाती है। तो दोस्तों ये वीडियो पूरी देखें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सही समय तक सही व्यक्ति तक पहुंच सके। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और ये किशनपुर में ही हम चल रहे हैं, आगे आपको दिखाते हैं वैद्य जी का घर आएगा। वहीं पर देखो नॉर्मल तरीके से दुकान उन्होंने बना रखी है, ऐसा कोई नहीं कि बड़ा हॉस्पिटल खोला है पैसे लूटने का काम है। वो ये कहते हैं हमारे द्वारा जो मरीज ठीक हो जाए बहुत बड़ा एहसान रहेगा। ये जहाँ गाड़ियाँ खड़ी हैं यही डॉक्टर साहब की देखो दुकान है।
तो जैसा आपको पता है कि सांप के काटने के इलाज के लिए हमने ये वीडियो बनाई है। अभी हम आए हुए हैं किशनपुर में, हम आ गए हैं। किशनपुर टाह है ये रामपुर ज़िले में लगता है। किशनपुर टाह में हम डॉक्टर साहब के पास आ गए हैं। हम आपको डॉक्टर साहब से मिलवाते हैं, आओ। नमस्कार डॉक्टर साहब, ये हमारे डॉक्टर साहब हैं। ये ही और ये जो है बहुत ही अच्छा इलाज करते हैं सांप के काटने का। और मरीज आज तक यहाँ जो भी मरीज आए हैं कभी वो निराश होकर नहीं गया, यानी कि किसी की डेथ भी यहाँ नहीं हुई है। जो आया आज तक उसके सबका इलाज बढ़ा हुआ है। डॉक्टर साहब आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आप बताइए थोड़ा मरीजों के बारे में, क्या आप किस तरीके से आप इलाज करते हैं, आपका क्या नाम है और आपने अभी तक कितने समय से काम कर रहे हैं, कितने समय से आप इलाज कर रहे हैं। पास में लेकर आओ जरा सर के।
इलाज करते समय तो मुझे करीब 40-45 साल हो गए। जैसे सांप काटे की मृत्यु अकाल मृत्यु मानी जाती है और बरसात के समय में कम से कम 60,000 आदमियों की मृत्यु हो जाती है, जिससे कि हमारे उत्तर प्रदेश के अंदर वाइपर, करैत, कोबरा सबसे खतरनाक कीड़ा पाया जाता है, जिसका भी इलाज भली भांति समय पर हो जाता है, क्योंकि संत महापुरुषों के अनुभव जड़ी बूटियों के द्वारा हमारे यहाँ इलाज किया जाता है, ताकि कोई भी ऐसा नहीं है कि कोई यानी कोई पैज हो के साहब इतने पैसा इतने, ऐसा नहीं है। किसी की जीवन बचना सबसे बड़ा धर्म है।
इधर को सुनील घूमते रहो थोड़ा, इधर को आ जाएंगे और घूमो।
परहित जिनके मनमाही उनको जग में दुर्लभ कछु नाई। परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा समझ नाई, क्योंकि पराई जो हित के लिए कार्य करता है उससे बढ़कर धर्म नहीं है, और जो आदमी दूसरों के लिए जीता है इससे बढ़कर धर्म नहीं है, क्योंकि किसी का जीवन बचाना यही सबसे बड़ा धर्म है। संत महापुरुषों के अनुभव जड़ी बूटियों के द्वारा ये सांप चपक या विष कपड़ा कुत्ता काटे का भली भांति इलाज करा जाता है। दोस्तों धन्यवाद।
वैसे आप और किस किस बीमारियों का इलाज करते हैं ये और बता दो।
जैसे पीलिया, पथरी या शरीर में गांठ है, हार्ट डिजीज जैसी बीमारी, इन सारी चीज़ों का जड़ी बूटियों द्वारा इलाज किया जाता है।
आपने देखा डॉक्टर साहब, वैद्य जी, हकीम जी, और ये समझ लो ऊपर वाले का एक फरिश्ता समझ लो। इनका नाम आदरणीय छिद्दा सिंह जी है। लेकिन छिद्दा सिंह जी ने जो बताया आपको वो एकदम सत्य है। आप यहाँ किशनपुर में आकर के कभी भी किसी से पूछ सकते हो तो आपको पता चलेगा। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, देखो एक मरीज है अंदर, उन मरीज की क्या है, उन्हें आज मॉर्निंग में यानी सुबह के समय सांप ने काट लिया, लेकिन वो समझदार थे। उन्होंने क्या करा, सबसे पहले उन्हें डॉक्टर साहब का पता पता था तो वो तुरंत अपनी बाइक उठा करके अपने बच्चों के साथ आए और उन्होंने जा कर के क्या डॉक्टर साहब के आए, डॉक्टर साहब ने इतनी तरीके से अच्छे से इलाज किया। अभी वो बिल्कुल सुबह 3-4 घंटे पहले की बात है, अभी बिल्कुल सही से बैठे, सही से बात कर रहे हैं, बिल्कुल नॉर्मल है। आपको दिखाते हैं एक बार चलो।
फ्रेंड्स आपको दिखा रहे हैं, देखो अभी अंदर हम मरीज के पास जा रहे हैं। ये जो मरीज हैं मेरे खुद के चाचा जी हैं, इनका नाम रंजीत सिंह है। अभी हम आपको दिखाते हैं, देखो इन्हें मॉर्निंग में सुबह वाइपर, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं, हिंदी में चीती सांप बोलते हैं, उसने काट लिया था। ये टांग में देखो बंद लगा हुआ, पट्टी करके ट्रीटमेंट कर दिया है। और मैं आपको डॉक्टर साहब को देखो दिखाता हूँ। डॉक्टर साहब के साथ साथ ही इनका पूरा घर है और घर में ही इन्होंने दवा खाना बना लिया है। और दवा खाना इनका बहुत पुराना है, देसी दवाइयों से ये इलाज करते हैं, लेकिन किसी से ज़्यादा पैसा नहीं लूटते हैं।
दोस्तों जैसे हमने आपको बताया कि सांप के काटने का इलाज यहाँ हकीम जी के यहाँ होता है। अभी मैं आपको मिलाऊंगा जिन्हें मॉर्निंग में सांप ने काटा है, अब वो आपके सामने बैठे हैं। इधर कैमरा करो, ये बैठे हैं, इनका नाम है श्री रंजीत सिंह जी और ये सुबह मॉर्निंग में इन्हें सांप ने काटा है। ये अपने मुंह से ही बताएंगे अभी क्या स्टेटस है। जरा एक बार बताइए, आपका स्वागत है।
हाँ, मुझे नॉर्मल है इसमें, मैं सही हूँ।
सुबह क्या बजे आपके सांप ने काटा है?
सुबह समथिंग करीब कोई 7:30 7:45 बजे का टाइम होता।
और अभी लगभग दोस्तों
और काटने के पश्चात मुझे पता भी नहीं चला कि किसने काटा।
मैंने सोचा कोई चीटे बीटे ने काट लिया है, तो मैंने जो हाथ भी मारा वहाँ कुछ दिखाई नहीं दिया, पानी भी नहीं दिखाई दिया। फिर बाद में मैं घर आया, जब देखा घर पे वो दांत लगे हुए कम से कम 15-20 मिनट हो गए।
अब ऐसा आपको आराम है?
अब जो फिर हमने बंद बंद लगा लिए, बंद लगा कर हम सीधे यहाँ आ गए हकीम जी के पास। यहाँ इन्होंने ट्रीटमेंट शुरू करा, देखा इन्होंने जो तफ्तीश करी कि किस चीज़ का काटा हुआ, तो वो चीती सांप का,
किस चीज़ का निकला काटा हुआ ये? कौन सा सांप?
वाइपर
इंग्लिश में वाइपर कहते हैं,
वाइपर बोलते हैं इंग्लिश में उसको, वैसे हिंदी में चिति बोलते हैं उसे।
चीती सांप का काटा हुआ निकला। ये काफ़ी खून जमा हुआ, काला निकला, यहाँ से नस्तर लगा कर निकाला इन्होंने और ये दवाई ट्रीटमेंट चलाया है।
मेरी तरफ हो।
अब मुझे सुकून है, अब नॉर्मल।
दोस्तों जैसे ये बता रहे हैं कि हिंदी में उस सांप को कहेंगे चीती और इंग्लिश में वाइपर, जो भाई हमारे जानते हैं इंग्लिश में वाइपर कहेंगे। लेकिन जब इन्हें काटा तो इन्हें कुछ पता ही नहीं चला किसने काटा। वो हकीम जी का जो एक्सपीरियंस है, हकीम जी ने यहाँ ट्रीटमेंट किया, दांत देखे उसके, उसके बाद कुछ टेस्ट कराया, कुछ दवाई खिलवाई, तो उससे पता चला कि जो ये काटा हुआ है ये चीती का काटा हुआ। तो दोस्तों आप सबसे रिक्वेस्ट है, जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपके कहीं भी कोई अगर सांप काट लेता है तो आप कभी भी देरी ना करें। अगर आपको ये भी लग रहा है कि सांप ने नहीं काटा है, किसी और किसी कीड़े ने काटा, तो आप शंका में बिल्कुल ना रहे, तुरंत डॉक्टर साहब के पास लाएं, हकीम जी के पास लाएं, जो कि इनका गांव है किशनपुर टाह है, रामपुर इनकी तहसील है और जिला भी रामपुर है। आप यहाँ आ सकते हैं,
रामपुर लगती है,
तहसील का टांडा लगे।
तहसील टांडा, जिला रामपुर।
तहसील टांडा है। और इसका मैं पूरा जो पता होगा वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से देख लेना। और मैं अपना मोबाइल नंबर भी डालूंगा और यहाँ डॉक्टर साहब का पूरा पता डालूंगा। जैसे ही आपको पता चले सांप ने काटा, तुरंत आप ला करके डॉक्टर साहब को दिखाएं। अगर ऊपर वाला ना चाहे सांप ने काट लिया तो इलाज होगा 100%। अगर एक चांस नहीं काटा तो ये मना कर देंगे सांप ने नहीं काटा, आप घर चले जाओ, तो आप नॉर्मल ठीक रहो, किसी की जान को कोई खतरा नहीं होगा। आप बताएंगे कि कौन सा सांप कितने घंटे बाद तक इनके पास आप ले आओगे तो आपको आराम मिलेगा, यानी कि इलाज हो जाएगा और आप जीवित रह सकते हो। एक बार डॉक्टर साहब आप थोड़ा इस बात में प्रकाश डालो आप।
जैसे हमारे यहाँ सबसे खतरनाक सांप किंग कोबरा, वाइपर और करैत। अगर कोबरे ने काट लिया नस पे और बंद नहीं बजा तो आधा घंटे में आदमी को मृत्यु हो सकती है। जैसे करैत है, अगर उसका बंद लग गया तो 12 घंटे 72 घंटे तक भी बंद के नीचे जहर बैठा रहता है और 72 घंटे के बाद भी बंद खोलने पर मार देता है। जैसे वाइपर है, वाइपर का जैसे 1 घंटे 2 घंटे के बाद यूरिया बनना शुरू होता है, गुर्दे सुकड़ जाते हैं और वो खून का पानी बना देता है, वो भी 2-4 दिन में मृत्यु कर देता है आदमी की, अगर उसका समय पर उपचार नहीं हुआ तो। ये मेरे अनुभव की बात है, संत महापुरुषों की अनुभवी जो बात है, ये हमारे जैसे माशाहुर बंगाली हैं उन्हीं के फार्मूले हैं ये, ताकि करैत वाइपर सटक सबसे ये खतरनाक हमारे यहाँ कीड़े पाए जाते हैं ये।
इससे ज़्यादा खतरनाक और कोई नहीं है वाइपर, क्रैक, कोबरा।
जैसे डॉक्टर साहब मैं कहूँ, अगर मैंने बंद बांध दिया तो बंद बांधने से कितना आराम मिल जाता है आदमी को, जो खून ऊपर को ना चढ़े?
जैसे ब्लड का सर्कुलेशन नहीं होगा तो जहां आधा घंटा मृत्यु होती है, आदमी 2 घंटे भी ले जा सकता है। किसी भी उपचार करने वाले को दिखा सकते हो, कहीं भी उसका उपचार हो जाएगा।
जी। और उसके बाद और तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं, अगर आपको लगता है सांप ने काटा है तो बंद तो आप बांधो। जैसे सर ने बताया कि बंद आप बांधोगे तो उससे क्या होगा, ब्लड का सर्कुलेशन एक तो धीमी हो जाएगा, यानी बंद तो नहीं होगा, धीमी हो जाएगा। जो गति आप 60 किलोमीटर प्रति घंटा से बढ़ रही है वो 10 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगी। उसके बाद और ये सर बताएंगे, कोई और आपको नुस्खा बताएंगे जिससे आराम मिल सकता है।
जैसे सबसे पहली बात तो बंद बांधो, उससे ब्लड का सर्कुलेशन कम हो जाएगा। दूसरे, किसी भी धारदार हथियार से चीरा लगा दो, और अगर कुछ नहीं मिले तो आम आदमी के घर में लहसुन होता है, एक लहसुन की गांठ पूरी पीस के उसको पिला दो, 1 घंटे तक उसके अंदर में लारा नहीं बनेगा, क्योंकि इसका जहर अंदर में लारा बना के फेफड़ों को चिपका के मृत्यु कर देता है। इसलिए अगर कुछ नहीं मिले तो लहसुन की गांठ लेकर उसको मरीज को पिला दो। मैं नहीं, कहीं भी कोई मेरा भाई है तो उसको दिखाओ ताकि उसका उपचार हो जाए और उसकी जीवन बच जाए।
तो डॉक्टर साहब जैसे आपके पास लाते तो ये जो ब्लड निकालते हो आप, तो मुंह से भी निकालना पड़ जाता है ब्लड?
जी मुंह से नहीं, अगर मुंह से निकालने में वाइपर का कटा हुआ है तो मुंह से निकालने में उसकी मृत्यु पहले हो जाएगी जो ब्लड निकालने वाले की।
अच्छा,
हम तो वैसी दवाइयों द्वारा उपचार करते हैं उसका।
तो ये क्या है, देखो डॉक्टर साहब जेन्युइन केस करते हैं। आपने सुना होगा जो फर्जी आदमी होते कहते साहब अभी मैं खून अपने दांतों से चूस लूंगा, तो वो सब फर्जी बात है, झूठी बात है। जो सही बात है मैंने आपको दिखाया शुरू में कि सर ने इलाज किया और वाइपर ने काटा था उन्हें, और वो मरीज आपके सामने बिल्कुल सही से बैठे हैं और वो अभी बातचीत कर रहे हैं, सब कुछ सही है। इसलिए दोस्तों जो जिनका तजर्बा होता है उनका तजर्बा ही बोलता है। एक बार और सर के पास लेके चलो, कुछ और सर आप बताना चाहते हो ठीक है, नहीं तो फिर हम यहीं पे अपने आप की वाणी को रोकते हैं।
जैसे आदमी को संदेह हो गया कि किसी चीज ने काट लिया, बहुत सौ को धोखे में मृत्यु हो जाती है, क्योंकि ये वाइपर तो जंगल में पाया जाता है, लेकिन करेत ऊपर मकान पे भी चढ़ जाती है, कहीं भी बैठ जाती है ये, और इसके काटने पर दर्द भी नहीं होता, जैसे कि चींटी ने काट लिया या जैसे मच्छर ने काट लिया, इतना इसको पता होता, आदमी धोखे में उसकी मृत्यु हो जाती है। इसीलिए अगर किसी को भी कोई संदेह है तो किसी भी उपचार करने वाले से वो अपनी सलाह लेने में कोई दिक्कत नहीं है भाई, ताकि किसी की जीवन बचे।
जी
क्योंकि दुनिया के अंदर भूखे को भोजन, आय अतिथि का आदर सत्कार, बीमार को दवा, माँ बाप की आज्ञा और गुरु का आशीर्वाद, इससे बढ़ के दुनिया के अंदर कोई वस्तु नहीं है। गुरुओं के आशीर्वाद से मैं ये जड़ी बूटियों द्वारा इलाज, संत महापुरुषों के अनुभव जड़ी बूटियों द्वारा इलाज करते हैं। सब ईश्वर की कृपा, हम कुछ नहीं कर सकते। मैं गलत बोल गया कि मैं करता हूँ, नहीं, मेरा मालिक ईश्वर है, वही डॉक्टर है, वही दवाई है, वही उपचार करता है, वही सांप है। और भैया हाथ जोड़ के मेरी धन्यवाद, किसी को कोई दिक्कत ना आए, प्रभु सबको खुश रखो दुनिया में।
तो दोस्तों हम सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं डॉक्टर साहब का कि डॉक्टर साहब ने हमारे मरीज का तो इलाज किया ही किया, लेकिन जो हमें इतनी अच्छी तरह से जानकारी दी है और वो हमने आपको आपके पास तक पहुंचाने के लिए जो वीडियो बना करके हम डाल रहे हैं, इस वीडियो को आप सबसे ज़्यादा लाइक करें। लाइक का मतलब होता है आप जब लाइक करोगे तो दूसरे के पास शेयर भी करें। जब शेयर होगी क्या पता किसको ज़रूरत पड़ जाए, और जिसे ज़रूरत पड़ जाए अगर वो किसी की जान बच जाती है तो दोस्तों उससे बड़ी कोई आपकी तीर्थ यात्रा नहीं, कोई धाम नहीं, कोई पुण्य नहीं। तो डॉक्टर साहब ने एक ही बात की है कि ये इलाज नहीं करती, इलाज करने वाला ऊपर वाला गॉड है, जिसे आप ईश्वर कहते हैं, अंग्रेजी की भाषा में गॉड कहते हैं, हिंदी में आप ईश्वर कहोगे, मुसलमान की भाषा में आप रब कहोगे, तो वो एक ही ऊपर वाला है जिसे हम परमात्मा कहते हैं। वो ही इलाज करने वाले माध्यम सर हैं, लेकिन माध्यम जब ही है जब आप टाइम से ले आओगे। भाई अगर दिन होता, दिन के बाद रात आती है, अगर आप 7 बजे तक दिन है, अगर आप 7 बजे तक दिन में कोई काम कर सकते हो तो वो टाइम है। अगर जो दिन में काम कर सकते हो और आपने दिन 7 बजे के बाद रात को करोगे तो वो नहीं हो पाएगा। ऐसे ही अगर सांप ने काटा है, आप टाइम से ले आओगे, जितना जल्दी टाइम हो सके बंद लगाओ, बंद लगा करके अगर आप सर के पास ले आओगे तो टाइम से इलाज हो जाएगा और वो जीवित हो सकता है। साथियों इसी के साथ हम आपका बहुत बहुत आभार प्रकट करते हैं कि आप वीडियो को देख रहे हैं और इसे शेयर करें। एक बार हम मरीज के तरफ आपको दिखाते हैं, देखो हम जो बात करते हैं वो सीधे फैक्ट की बात करते हैं। ये सामने देखो ये मरीज है आपके सामने ये बैठे हैं और कितनी देर पहले हमने बनाई थी ये वीडियो, अभी वो बैठे हैं। अभी देखो सब कुछ ठीक है और ऊपर वाले का आशीर्वाद है कि सब ठीक है, काम बढ़िया है। ये हकीम जी के छोटे लड़के हैं, इनसे मैं आपको बात कराता हूँ, ये आपको पूरा एड्रेस यहाँ का बता देंगे, एक बार बता दीजिए। ये जैतिश कुमार जी हैं, भैया जी जैतिश कुमार जी एक बार अपना एड्रेस बता दो।
मेरा नाम जयतेश कुमार है और
बैठ जाओ।
मैंने डी फार्मा कर रखा है और हमारा विलेज किशनपुर पड़ता है, डिस्ट्रिक्ट रामपुर, तहसील टांडा। यहाँ पे मतलब गांव पड़ता है।
ठीक, thank you, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। दोस्तों मैंने आपको पूरा परिचित कराया है हकीम जी से, जैसा आपको पता है, इधर आ जाओ पास में। हकीम जी ने कितनी अच्छी तरह से अपने दुकान के बारे में पूरी जानकारी दी है। और ये हमेशा ये कहते हैं कि मैं कोई फेमस होना नहीं चाहता, ना मेरा कोई बोर्ड है, ना ही मेरा कोई ऐसा मैंने अपने बोर्ड छपवा रखे। आप एक बार दुकान देखो जरा सर की, ये दुकान कम है और घर है। ये हमेशा अपने बच्चों के, भाइयों के, बहनों के तरह इलाज करते हैं, जैसे अपने बच्चे का भाई का इलाज करते, ना मात्र का पैसा लेंगे। भाई देखो, अगर आप दुकान पर जाओगे, आपको अगर पानी लेना है दुकान से तो 20 रुपए की बोतल लेनी पड़ेगी, चाहे वो तुम्हारी अपनी दुकान हो या किसी और की हो। ऐसे ही जो दवाई इनकी है उस दवाई का तो आपको पैसा देना ही पड़ेगा, लेकिन वो भी ना मात्र जितने की कॉस्ट है। आप तुरंत यहाँ आए, किसी भी डॉक्टर के पास या सरकारी या इंग्लिश दवाई लेने जाओगे तो वहाँ क्या होगा ना, आप जाओगे लेकिन 100% इलाज नहीं करेंगे। और सबसे पहले क्या करेंगे, अभी डॉक्टर साहब है नहीं, आप पर्चा बनवाओ, इमरजेंसी में भर्ती हो, हज़ार कहानी आएंगी। तो दोस्तों आपकी राय है, लेकिन हमारा सिर्फ यही कहना है किसी भी भाई के साथ कोई जान की कोई नुकसान ना हो, इसलिए आपको तुरंत आने का यहाँ अगर आप चाहते हो यहाँ आना तो आपको इलाज, अभी तक का रिकॉर्ड है 35 साल बता रहे सर, कितना 45 से लगभग साल के आसपास इन्होंने इलाज किया। अभी तक कोई भी ऐसा नहीं जो बंदा एक्सपायर हुआ, ख़त्म हुआ हो। तब तक के लिए दोस्तों हम अब आपसे अगली वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हर किसी तक पहुँचाएं ताकि किसी को अपनी किसी दुर्घटना का सामना ना करना पड़े।